हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज हम बनाएंगे Beef Korma. तो चलिए शुरू करते हैं। कोरमा बनाने के लिए हम पतीला लेंगे। फ्लेम को हमने बारीक रखा है। दो किलो 500 ग्राम गोश्त डालेंगे। इसको हमने एक से दो पानी से धो लिया था। बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। ये 500 ग्राम है। प्याज को हम इस तरह से फैला लेंगे। दो बड़ा चम्मच मिर्ची पाउडर डालेंगे। दो बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। दो बड़ा चम्मच हल्दी डालेंगे। दो बड़ा चम्मच कांदा लहसुन मसाला डालेंगे। दो बड़ा चम्मच मटन मसाला डालेंगे। इसमें अच्छा कलर आने के लिए दो चम्मच कश्मीरी मिर्च भी डाल सकते हैं। 200 ग्राम तेल डालेंगे। एक जग पानी डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 15 से 20 मिनट तक फुल फ्लेम पर ढककर पका लेंगे। बीच-बीच में हम इसको चेक करते रहेंगे। आप गोश्त को कुकर में भी पका सकते हैं। 20 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें चार बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। एक बड़ा चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला डालेंगे। इसको हम 10 से 12 मिनट फुल फ्लेम पर पका लेंगे। ये देखिए 12 मिनट हो गए हैं। गोश्त को हम चेक कर लेंगे। ये देखिए गोश्त अच्छे से गल चुका है। अब हम मटन में दो बड़ा चम्मच खड़ा नमक डालेंगे। बावर्ची भी यही नमक यूज़ करते हैं, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। 9 से 10 हरी मिर्च डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने दो ग्लास गर्म पानी डाला था, पर वो हमसे स्किप हो गया। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उतना पानी डाल सकते हैं, पर गर्म पानी ही डालें। इसको हम 9 से 10 मिनट तक ढककर पका लेंगे। 10 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें 20 ग्राम नारियल का बुरादा डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इसको हम पाँच से छः मिनट तक ढककर बारीक फ्लेम पर पका लेंगे। अब हम इसमें बड़ी सौंफ का पाउडर डालेंगे। जिस तरह खीर में अच्छी खुशबू आने के लिए हम इलायची का पाउडर डालते हैं, उसी तरह कोरमा में से अच्छी खुशबू आने के लिए बड़ी सौंफ का पाउडर डालेंगे। अब हम इसको पाँच मिनट के लिए ढककर बारीक फ्लेम पर पका लेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और दस मिनट के बाद खोलेंगे। ये देखिए दस मिनट हो गए हैं। अब हम इसको खोल लेंगे। ये देखिए Beef Korma तैयार है। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारे चैनल Indian zaika को सब्सक्राइब कीजिए। आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।